नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ दोस्तों आप सभी की सेवा में कुछ एक महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। दांतों के कीड़े के लिए घरेलू उपचारों के बारे में आज हम सभी जानेंगे। दांतों में कीड़ा लगना एक ऐसी समस्या है जो किसी भी उम्र में किसी भी स्त्री या पुरुष के हो सकती है, जिसका मुख्य कारण दांतों की ठीक से देखभाल और साफ सफाई न रखना होता है। दांतों में कीड़ा लग जाने के कारण बहुत दर्द होता है, जिसको सहन करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। ऐसे में इस दर्द से छुटकारा पाना उतना ही महत्वपूर्ण हो जाता है जितना कि प्रतिदिन भोजन का सेवन करना, क्योंकि ये दर्द आपके दांतों के जड़ों में होता है, जिसके कारण उनमें सूजन इत्यादि की समस्या भी उत्पन्न हो सकती है। इसीलिए जितना जल्दी हो सके इस समस्या का इलाज करवाना चाहिए। ऐसे तो कई इलाज हैं जिनकी मदद से इस समस्या से छुटकारा पाया जा सकता है, लेकिन इनका प्रयोग केवल डॉक्टर की सलाह से करना ही फ़ायदेमंद होता है। इसके अतिरिक्त और भी कई उपाय हैं जिनकी मदद से आप इस समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। ये उपाय पूरी तरह सुरक्षित हैं, जिनके कोई भी दुष्प्रभाव नहीं है। तो आइए आज हम सभी ऐसे ही उपायों के बारे में जानते हैं जो आपके दांत के कीड़ों को बाय बाय बुलवा देगा। दांतों से कीड़े हटाने के घरेलू उपचार के बारे में जानते हैं। प्याज खाने से ख़त्म होंगे दांत के बैक्टीरिया। प्याज का प्रयोग अक्सर दांतों के दर्द को ठीक करने के लिए किया जाता है, लेकिन इसका प्रयोग दांत के कीड़ों की समस्या को समाप्त करने के लिए भी किया जा सकता है, क्योंकि प्याज को दांतों के लिए एक अच्छा उपाय माना जाता है। इसका प्रयोग करने से आपके दांतों में होने वाली तकलीफ़ भी खत्म होगी, क्योंकि प्याज को एक प्रकार की प्राकृतिक औषधि माना जाता है जिसमें दांत के दर्द को ठीक करने के गुण होते हैं। इसीलिए यदि आपके दांतों में भी ये समस्या है तो प्याज का प्रयोग करके देखें, आपको लाभ अवश्य मिलेगा। इसके लिए प्याज काटकर उसके टुकड़ों को कीड़े वाले दांतों से चबाएं। आप चाहें तो सलाद में भी प्याज का प्रयोग करके दांतों के दर्द को ख़त्म कर सकते हैं। लौंग को दांतों के दर्द के लिए सबसे अच्छा उपाय माना जाता है। इसके अलावा शरीर को स्वस्थ रखने के लिए भी लौंग का प्रयोग किया जाता रहा है। लौंग में कुछ विशेष गुण होते हैं जो कि बैक्टीरिया को समाप्त करने का काम करते हैं। दांतों में दर्द एक प्रकार के बैक्टीरिया के कारण होता है, जिन्हें ख़त्म करने का काम लौंग करती है। इसके लिए लौंग को अपने दांतों में हो रहे दर्द वाले स्थान पर रखें। आप चाहें तो कीड़े वाले दांत में एक लौंग रख सकते हैं। ऐसा करने से धीरे-धीरे दांतों का दर्द कम होने लगेगा। इस प्रक्रिया में थोड़ा समय अवश्य लगेगा, लेकिन फ़ायदा बहुत होगा। दांतों के दर्द में कर लें आप हींग का सेवन। यदि आपके दांतों में किसी भी प्रकार से दर्द हो रहा है तो उसमें हींग का प्रयोग करने से दर्द में राहत मिलती है, क्योंकि हींग में मौजूद तत्व दर्द उत्पन्न करने वाले विषाणुओं को समाप्त करते हैं और दर्द में आराम देते हैं। आप इसका प्रयोग मौसमी के रस और नींबू के रस में डालकर कर सकते हैं। इससे दांतों को औषधि के साथ-साथ अम्लीय पदार्थों का भी फायदा मिलेगा।
इसके लिए जिस दांत में दर्द हो रहा है उसमें इन दोनों पदार्थों को रुई की मदद से लगाएं। ऐसा करने से आपके दांतों के दर्द कुछ ही देर में गायब हो जाएंगे। इसके अलावा आप लहसुन के प्रयोग से भी दांतों के दर्द को गायब कर सकते हैं। लहसुन जो कि आप जानते हैं खाने का गुण ही नहीं बढ़ाता है, बल्कि एंटीबायोटिक के रूप में भी ये काम करता है, इसीलिए दांतों के लिए ये फ़ायदेमंद होता है। इसके अलावा दांतों के बैक्टीरिया को ख़त्म करने में नीम और नीम का पत्ता भी उतना ही फ़ायदेमंद होता है। दांतों की ठीक प्रकार से सफाई करना भी बहुत ज़रूरी होता है। रोज़ाना ब्रश करें, दांतों के लिए अच्छे टूथपेस्ट का प्रयोग करें। टमाटर के अधिक सेवन से दांत मजबूत होते हैं। अत्यधिक मीठे पदार्थों का सेवन न करें। आम के फ्रेश पत्तों को चबाएं, दांत के दर्द में राहत मिलेगी आपको। दांत को स्वस्थ रखने के लिए कैल्शियम की आवश्यकता होती है, इसीलिए अपने खाने में प्रोटीन और कैल्शियम युक्त भोज्य पदार्थों को शामिल ज़रूर करें, जैसे डेयरी प्रोडक्ट्स। हल्दी और भुनी हुई फिटकिरी के पाउडर का मंजन करने से दांत दर्द में राहत मिल जाती है। तेज़ दर्द में नमक के पानी से गरारे करने से भी आपको फ़ायदा मिल जाएगा। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की जानकारी आप सभी के लिए दांतों के दर्द से जुड़ी हुई। अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे कुछ एक और महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।